चंद्रियान टू का विक्रम ब्लेंडर आज दो दिन बाद जब सामने आया तो पुरा देश एक खुशी से जूम उठा लेकिन पडोस से मुल्क पाकिस्तानी फिर बोल उठे उन्होंने जो बोला वो आपको दिखाएंगे कि आखिरकार हमारे खुशी से कितना जलता है पाकिस्तान नमस्कार स्वागत है आपका एड़्लाइंस इंडिया पर मैं हूँ नवीन चौहान लगता है कभी भी सुधर नहीं पाएंगे क्योंकि तस्वीरे कुछ ऐसी है पाकिस्तान के मंतरी फवाद चौधरी ने हद कर दी उन्होंने जो फिर से कहा वो आप जरा आज एक एक कर देख लीजिए क्योंकि महस महस कुछ ही घंटे बीते थे और फवाद चौधरी जुन जलाट में फिर से सामने आ गए फिर से हमारे चंद्रियान पर उन्होंने माखौल उड़ा दिया आई एक एक कर दिखाते हैं लेकिन आपको वो भी दिखाएंगे कि पाकिस्तानियोंने किस तरह से उनको जवाब दिया और उन्होंने कितनी बड़ी बात कही है क्योंकि आमनागरिक भारत की सफलता को कैसे देखता है ये अगर आपने नहीं देखा तो आपने एक हिस्सा खबरों का छोड़ दिया वो आपको दिखाएंगे लेकिन सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि फवाद चौधरी ने क्या कहा उन्होंने ट्वीट क्या हो कहा कि भारत का नियंतरित ब्यावार अंतरिक्ष में फैल रहा है पहला विशन असफल रहा था और इस उपग्रह के सैंक डो टुकडे अंतरिक्ष में नश्ट हो गए थी तो देखा आपने किस सरा से वो ट्वीट कर हमें नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं क्योंको पता होना चाहिए कि हमारा विक्रम लेंडर वहां पे क्रेश नहीं हुआ है वो आखिरकार मिल चुका है और यही सबसे बड़ी खुशी है अगले 14 दिनों तक हम उनसे संपर्ग भी कर सकते हैं और जल्दी वो तस्वीरे भी सामने आएगी वो संपर्ग भी सामने आएगा जब पाकिस्तान को मूँ तोड चवाब मिल जाएगा लेकिन उनके मंतरी ने ऐसा बोला और उसके बाद किस तरह से पाकिस्तानियों ने ही वहां के आम नागरे को ने ही अपने मंतरी को मूँ तोड चवाब दे दिया उनकी घिग्डी बांदी और भारत की सफलता के बार उन्होंने क्या कहा वो आपको दिखाएंगे लेकिन सबसे पहले हिंदुस्तानियों की ये बात आप सुनिये उनका बयान आप सुनिये क्योंकि भारत क्या बोलता है भारत के लोग क्या बोलते है ये भी आपको देखना जरूरी है आये दिखाते हैं कि हिंदुस्तानियों ने इस पूरे खबर के बाद क्या कहा और फवाज चौधरी पर भी कैसे चुटकी लेली हिंदुस्तानियों ने देखिए सबसे पहले ये पब्लिक ओपिनियन पाकिस्तान तो बुखलाया हुआ है अंतर राष्टे पर हर मुद्दे पर उसकी जो है वो हार हो रही है बुखला करके वो कुछ भी बोल दे तो उसका तो कोई बात है नहीं लेकिन जहातक चंद्रियान टूगी बात है वो हमारे लिए एक बहुत हमें ये भी इस बात की खुश्य है कि 95% जो है हमारे विग्यानिक चांद पर पहुँच गिए और दुख इस बात का है कि सिर्फ मातर सवा 2 किलो मीटर की दूरी पर ही हमारा यान जो है से संपर तूड़िया और ये देश को बहुत बड़ा धक्का भी है और इसके साथ देश को उन विग्यानिकों पर गरू भी है कि जो 95% हम वहां तक पहुँच गिए गर अगर कोशिश करें तो थफल भी है बन्दा, मैनज जरूरी है पाकिस्तान को क्या जवाब देना चाहेंगे? आप एक युवा हैं उनको क्या मुझ तोड़ जवाब देना चाहते हैं इस माध्यमते? पाकिस्तान के बारे में क्या कहें हम, मैं पाकिस्तान के बारे में मात रितना ही कहूँँगा, खस्यानी बिल्ली खंबा नोचे, पाकिस्तान के बारे में बस एक यही शब सही है, पिछे अमेरिका ने भी उन्हें बहुत कड़क भाशा में जवाब दे दिया, कि यह जो गुलाम कश्मीर है, यह हिंदुस्तान का हिस्सा है, और नियम कैदे कनून के हिसाब से आप इसे जल्द से जल्द खाली करें, और हिंदुस्तान के सामने, अमेरिका ने भी कह दिया, अमेरिका के राष्टपती जी ने भी कह दिया, आप कहीं भी ठहरते नहीं, आप आए दिन उल्टी सिद्धी बियानबाजी करते हो, किसी दिन महौल गरम हो गया, तो मैं मोदी जी को रोक नहीं पाऊंगा, तुमारा पाकिस्तान नेस्तना बूत हो जाएगा, और पाकिस्तान पे इस समय यही बात फिट बैठती है, खस्यानी बिल्ली, खंबा नोचे. तो देखा अपने किस सरा से भारतिय शांदार तरीके से अपना बयान दे रहे हैं, अब आपको दिखाते हैं कि पाकिस्तान क्या सोचता है, उन्होंने अपने मंत्री को किस सरा से जवाब दिया, आमेर चौधरी हैं, पाकिस्तानी नागरिक हैं, वो कहते हैं कि आपकी जलन अभी तक कम नहीं हुई है। इर्श्या की ज्वाला में चलने से वहतर है कि प्रतिस परधा की शेत्र में भारत को चुनौती दे और उनसे पहले चांग पर पहुँचे। आप में किस तरह से पाकिस्तानी अपने मंतरी को जवाब दे रहा है। पाकिस्तान में भी समझजार नागरिक है। इससे पता चलता है। और बात कर रहे हो अंतरिक्ष की इससे बड़ी बिज़ती इमरान के एक मंतरी की कैसे हो सकती है और समझा जा सकता है कि जो ट्वीट्स समने आपको दिखाए हैं वो उन पाकिस्तानी नागरिकों की ट्वीट्स हैं जो अच्छी बात का समर्थन और बुरी बात को लतारते हैं और इसी तरीके से उनों ने पावाच चौधरी को जबरतस्त जबाद दिया है आप भी अपनी राय रखे इस वीडियो को शेर जरूर कीचे पूरा मुल्क इस वीडियो को देखे पूरी दुनिया देखे और साथ ही हेड़वाइंस इंडिया को सब्सक्राइब कीचे और घंटी जरूर दबाईए क्योंकि लगातार शांदार मुद्धे जमीन से चुड़े मुद्धे आपके लिए लेकर आते रहेंगे और इसी तरीके से बात करते रहेंगे नमस्कार